नमस्कार, The Autring में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रानी। एक माँ को अपने बच्चों से दूर करना ये दुनिया का सबसे बड़ा पाप होता है और उस माँ के साथ ये सबसे बड़ा अन्याय भी है। तो आप लोग सोच रहे हो कि मैं एक माँ, बच्चा, अन्याय ये क्यों बातें कर रही हूँ? तो मैं आपको एक छोटी सी कहानी बताऊंगी जो कि सत्य घटना पर आधारित है और आपको ये ज़रूर सुननी चाहिए।
Norway के अधिकारियों के साथ दो बच्चों की custody के लिए लड़ रहे एक भारतीय कपल के 10 साल से अधिक पुराने चल रहे संघर्ष को Hindi film Mrs Chatterjee versus Norway द्वारा दर्शाया है। और ये एक फिल्म वास्तविक घटना पर आधारित है जो इंडियन कपल के लिए एक बुरा सपना था। Anurup और Sagarika Bhattacharya एक मैरिड कपल थे और एक साथ अपना नया जीवन शुरू करने के लिए 2007 में Norway में अपना घर बसाने चले गए। Sagarika और Anurup ने 2009 में अभिज्ञान को जन्म दिया था और 2010 में उनकी बेटी ऐश्वर्या को जन्म दिया था। अभिज्ञान को परिवार के घर के पास एक पारिवारिक किंडरगार्टन में भर्ती कराया गया था और स्कूल अधिकारियों की तरफ से ये दावा किया गया था कि अभिज्ञान ने अपने शुरुआती वर्षों में ऑटिज्म जैसे सिम्टम्स दिखाना स्टार्ट किया। ये परिवार महीनों तक बाल कल्याण सेवा की देखरेख में रहा और साल 2011 में स्कूल अधिकारियों ने दोनों बच्चों को स्कूल से हटा दिया और स्कूल अधिकारियों के अनुसार उस कपल ने अच्छे परवरिश नहीं करने जाने पर उनके बच्चों को फोस्टर केयर में डाल दिया। Sagarika अपने बच्चों को हाथ से खाना और दूध पिलाती थी, जिस पर Norway गवर्नमेंट ने अपनी आपत्ति जताई। और तो और बच्चों का अपना माता पिता के साथ एक ही बिस्तर पर सोना, जो कि भारतीय घरों में काफ़ी आम बात है, उस पर भी आपत्ति जताई। Norway की गवर्नमेंट ने यही भी कहा कि Sagarika ने एक बार अपने बच्चों को मारा था और कहा कि बच्चों के पास घर में खेलने के लिए एक जगह कम थी और बच्चों के पास ना अच्छे खिलौने थे और ना ना ही अच्छे कपड़े थे और ऐसी समस्या थी जिनका उनको सामना करना पड़ा। Norway की सार्वजनिक बाल संरक्षण एजेंसी को बार्नवर्नेट कहा जाता है और इससे बाल कल्याण नाम से जाना जाता है। Norway में यह ऑर्गेनाइजेशन देश के सभी निवासियों पर कठोर नियम लागू करता है और जब बात बच्चों की सुरक्षा की आती है तो यह ऑर्गेनाइजेशन सख्त रूप से कार्रवाई करते हैं। और इस पर भारत सरकार ने बच्चों के उनके माता पिता से दूर करने के लिए नॉर्वेजियन चाइल्ड वेलफेयर सर्विस की कड़ी आलोचना की थी। अपने बच्चों की custody पाने के लिए Sagarika को भारत में बार बार कोर्ट कचहरी से गुजरना पड़ा। Sagarika ने दावा किया कि उसके पति और उसके ससुराल वालों ने उस पर आरोप लगाया था कि वो मानसिक रूप से अस्वस्थ थी और इसलिए दो बच्चों की देखभाल करने के लिए असफल रही। आखिर में Sagarika को 2013 में अपने बच्चों की कानूनी custody दी गई थी। रिपोर्ट के अनुसार वो अब Kolkata में अपने बच्चों के साथ खुशी से अपना जीवन व्यतीत कर रही है।
और ऐसे ही और घटनाओं के बारे में सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।